तू परमात्मा जग का आधार है, शिव ज्योति अलौकिक निराकार है। तू परमात्मा जग का आधार है, शिव ज्योति अलौकिक निराकार है। तू अजन्मा अजूनी स्वयं सार है, तू महाकाल ईश्वर ओंकार है। पांच तत्वों से भी पार घर है तेरा, पांच तत्वों से भी पार घर है तेरा। ब्रह्म से जो बना वो नगर है तेरा, ब्रह्म से जो बना वो नगर है तेरा। शांति आनंद मुक्ति का वो लोक है, वाणी से भी रहित दिव्य परलोक है। आत्माएं वहाँ की हम निराकार है, घर है जाना प्रभु संग इंतजार है। तू परमात्मा जग का आधार है, शिव ज्योति अलौकिक निराकार है। तेरे संकल्प से है ये दुनिया बनी, तेरे संकल्प से है ये दुनिया बनी। चांद सूरज सितारे ये जीवन ज़मीं, चांद सूरज सितारे ये जीवन ज़मीं। नाम तेरा है शिव सबसे सुंदर तू ही, तुमसे बढ़कर जगत में कहीं कुछ नहीं। तू रचयिता नियामक ही निरंकार है, तू ही सृष्टा है, साक्षी पालनहार है, तू परमात्मा जग का आधार है, शिव ज्योति अलौकिक निराकार है।
आप सभी एक ही स्थान पर बैठना ना भूलें ताकि मेडिटेशन का फायदा आप अच्छे से ले सकें, क्योंकि जब हम एक ही स्थान पर बैठते हैं तो वहां की वाइब्रेशंस शांति की बनती जाती हैं। ये कोर्स हर एज ग्रुप कर सकता है, हमने पहले भी बताया है। इसे बड़े, बुजुर्ग, बच्चे सब कोई कर सकते हैं। आप सबसे हम ये आशा जरूर रखते हैं कि आप अपना डेली का होमवर्क जरूर करते होंगे, जो कि आपको डेली व्हाट्सएप ग्रुप पर मिलता है। इसीलिए अब तक जिन्होंने भी यूट्यूब से जुड़े हैं, चाहे जूम से जुड़े हैं, कोई भी व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है, जल्द से जल्द ज्वाइन कर लें ताकि आपका कुछ भी मिस ना हो। डेली आप कॉपी, डायरी, पेपर, पेन जरूर लेकर बैठें ताकि आपका कोई भी पॉइंट मिस ना हो, आप रिकॉल कर पाएं। आपको कोई भी क्वेरी है, प्रश्न है, किसी भी तरह का डाउट है, आप जरूर चैट बॉक्स में लिखें। आप सबसे ये रिक्वेस्ट है कि हैंड रेज ना करें क्योंकि आपको अनम्यूट करना थोड़ा डिफिकल्ट होगा, तो बाय डिफॉल्ट आप सब म्यूट रहेंगे, लेकिन आप अपनी क्वेरीज चैट बॉक्स पे जरूर लिख सकते हैं। आपका टाइम टू टाइम आंसर मिलेगा and at the end of the session हमारी नाविक यानी हमारी सिस्टर मोनिका आपको आपके हर सवाल का जरूर जवाब देंगी। तो कल जो हमने जाना था कि हम आत्माओं के पिता भी पॉइंट ऑफ स्टार हैं, जैसे जानवरों के माता पिता उनके जैसे होते हैं, इंसानों के माता पिता उनके जैसे होते हैं, उसी तरह से हम आत्माओं का पिता हमारी ही तरह पॉइंट ऑफ स्टार है। कल सिस्टर मोनिका के द्वारा अलग-अलग बिलीफ सिस्टम्स के बारे में हमने सुना था। कल सिस्टर मोनिका के द्वारा हमने सुना था और आज हम अपनी जर्नी की नाविक के साथ अपनी लॉजिकल बुद्धि द्वारा समझेंगे कि क्या निराकार परमात्मा हर धर्म मान्य होंगे, आदि आदि कसौटियों पर हम परमात्मा को जानेंगे। हमने ये भी जाना था कि निराकार परमात्मा का नाम सदाशिव अर्थात कल्याणकारी, परम पवित्र और शांति का सागर है। चले आए, करें उस परम सत्य की पहचान, करें उस परम सत्य की पहचान जिसे जान ना पाया आज तक कोई विद्वान। हम इस ब्यूटीफुल जर्नी को कंटिन्यू करते हैं सिस्टर मोनिका के साथ। आप 35 वर्षों से इसी ईश्वरीय विश्वविद्यालय से जुड़े हैं और अपनी सेवाएं दे रही हैं। ओम शांति। Welcome sister.
ओम शांति, गुड इवनिंग सभी का फिर से बहुत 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 स्वागत है। आज हमें खेद है कि कुछ तकनीकी प्रॉब्लम की वजह से we are unable to take this session live on YouTube, that's okay. आप सभी का स्वागत है और जर्नी में कहीं ना कहीं उतार चढ़ाव आते हैं, तो मैंने अक्सर देखा है कि कभी बहुत अच्छी जर्नी पर जा रहे हो और वहाँ पर आ, कभी टायर फॉल फ्लैट हो जाता है तो जर्नी का थोड़ा मज़ा किरकिरा हो जाता है, लेकिन जब अपनों का साथ हो तो I think वो बातें हल्की हो जाती हैं। तो हमारी इतनी प्यारी हमारी फैमिली, ऑनलाइन फैमिली हमारे साथ है, तो मुझे लगता है ये बातें तो बहुत छोटी सी हैं and I am sure we will still enjoy the whole thing. तो कल जैसा कि शिखा बहन ने बहुत सुंदर हमें बताया कि हमने आ, सुना कि क्या भगवान के विषय में लोगों की मान्यताएं थी, और जब हम ऐसी चीजें सुनते हैं तो अक्सर मनुष्य को you know concerns होते हैं कि भाई आ, ये तो हमने बचपन से सुना है, ऐसी ऐसी बातें, how can somebody question them. But हमने किसी भी चीज को किसी के ऊपर थोपा नहीं है। भगवान ने हर चीज का एक लॉजिकल अंडरस्टैंडिंग दिया, एक लॉजिकल हमें समझ दी, और उस समझ के आधार पर कितना मजा आ रहा है ना कि हर चीज को हम देखते जा रहे हैं, सीखते जा रहे हैं, तो बहुत आनंद हो रहा है। तो उससे पहले कि आज की इस you know journey को हम आगे चलाएं, कुछ देर के लिए आइए बैठते हैं साइलेंस में, मन बुद्धि से उपराम, अपने मन को ये श्रेष्ठ संकल्प दे, मेरा तन भी रिलैक्स्ड और मेरा मन भी बहुत रिलैक्स्ड। भाग्यवान है वो जिन्हें स्वयं परमात्मा ने चुना और चुन करके स्वयं की पहचान दी, अपनी भी पहचान और मुझ आत्मा की भी पहचान दी।
जैसे जैसे ये ज्ञान मुझ आत्मा को मिलता जा रहा है, मेरा मन धीरे धीरे शांत और मेरी बुद्धि जैसे उसे कोई रोशनी दे रहा है, समझ दे रहा है। बारे में कितनी भाग्यवान हूं। परमात्मा बाप ने मुझ आत्मा को चुना है। इसी स्थिति में स्थित होकर आइए आज की यात्रा को हम आगे बढ़ाते हैं। तो जैसा कल हमने सीखा और समझा कि कितने प्रकार के लोगों के बिलीफ्स हैं। किसी ने कहा प्रकृति परमेश्वर है, किसी ने कहा आत्मा सो परमात्मा है, किसी ने कहा परमात्मा सर्वत्र व्यापक है, किसी ने कहा ईश्वर ही ब्रह्म है, और किसी ने कहा निराकार है, और फिर फाइनली किसी ने कहा साकार है। और इन सभी मान्यताओं को हमने उस कसौटी पे नापा कि हम उसको भगवान कहेंगे जो सर्वधर्म मान्य है, सर्वोच्च है, सर्वोपरि है, सर्वज्ञ है और सर्व गुणों में, सर्व शक्तियों में अनंत है, सागर है। तो मुझे याद आती है अभी कुछ दिन पहले एक मदर हमारे यहाँ आई थी और उस बहन ने मुझसे कहा कि दीदी आजकल के जो बच्चे हैं ना, ये तो बड़े ही जिसको कहते हैं ना कि भगवान को नहीं मानते, ये बड़े नास्तिक टाइप होते जा रहे हैं। तो मैंने कहा भाई आप ऐसी बात क्यों कहती हैं, मतलब व्हाट मेक्स यू फील कि आजकल के बच्चे नास्तिक हैं और भगवान को नहीं मानते? आपने तो एक बड़ी जनरलाइज सी स्टेटमेंट कर दी। तो उस बहन ने कहा कि मैंने अपने बेटे को कहा कि भाई तुम मंदिर चलो। वो मंदिर जाता था मेरे साथ और वो वहां जाकर के कंफ्यूज हो जाता था और वो कहता था मम्मी मुझे ये बताओ कि इन सारे भगवानों में से सुप्रीम भगवान कौन है, एक बताओ जिसको मुझे याद करना है, वरना मैं कंफ्यूज हो जाता हूँ। आप हर जगह मुझे ढोग लगवाती हुई चलती हो, मुझे ये बता दो कि इन सब का हेड कौन है, मैं वहां पे जाकर ढोग लगाऊंगा। है ना दीदी, कितनी अजीब सी बातें। और फिर उसके बाद ये कहता है कि चलो क्रिश्चियनिटी में एक है, मुस्लिम धर्म में भी एक है, फलान धर्म में भी एक है, लेकिन यहाँ तो कंफ्यूजन है, इसलिए मैं कहती हूँ कि ये नास्तिक है। तो मुझे बहुत जोर से हंसी आई और मैंने कहा वास्तव में तो उस बच्चे का प्रश्न बिल्कुल सही है, क्योंकि इतनी सारे हैं तो कोई तो एक होगा ना। फिर मैंने उससे कहा कि देखो आज वो बच्चा आपको माँ कहता है, हाँ, उस आपके जो देवर हैं वो आपको भाभी कहते हैं, आपके हस्बैंड आपको नाम लेके बुलाते हैं, आपके बच्चों के बच्चे आपको दादी कहकर के बुलाएंगे, और अगर बेटी का बच्चे होंगे तो वो नानी कहकर बुलाएंगे। कोई आपको चाची कहता है, कोई आपको भाभी कहता है, कोई आपको बहन कहता है। पर ये सारे स्वरूप कहते हुए जिस व्यक्ति से हम बात कर रहे हैं वो व्यक्ति हमेशा सेम रहता है। उसी प्रकार चाहे आप उसे अल्लाह कहो, चाहे आप उसे ईश्वर कहो, वास्तव में वो होना तो एक ही चाहिए ना। तो कल हमने इस बात को थोड़ा सा नैरो डाउन किया कि परमात्मा जिसको हम निराकार कह सकते हैं, लेकिन निराकार का शाब्दिक अर्थ है जिसका कोई आकार नहीं है, ऐसी बात नहीं है। हाँ, उसका आकार हमारे न्याय नहीं है, हमारे न्याय इतना बड़ा शरीर ऐसा नहीं है, लेकिन उसका आकार तो है। बिना आकार के, बिना नाम रूप के तो कोई चीज हो ही नहीं सकती ना, दैट इज इम्पॉसिबल. हम उसे कहें कि वो निर्गुण है, अर्थात उसमें कोई गुण नहीं, तो दैट इज आल्सो इलॉजिकल, क्योंकि परमात्मा को हमने कहा सर्व गुणों में संपन्न है, सर्व शक्तियों का सागर है, स्रोत है। तो वास्तव में जो प्रकृति के तीन गुण हैं, सतो रजो तमो, वो नहीं है, भगवान उन सबसे बियॉन्ड है। तो परमात्मा को ज्योतिर्लिंगम कहा गया, प्रकाश का स्वरूप, आकृति। ये हमने ये बात इसको समझा। उसका नाम भारतवर्ष में, क्योंकि भारत में इस स्वरूप में शिव की पूजा की जाती है, और इस शब्द शिव का शाब्दिक अर्थ है वह कल्याणकारी है, वह पवित्र, परम पवित्र है, और वह शांति का दाता है। आप इसको देखें तो उसका ज्योति का स्वरूप दिखाया है और उसका लिंग की आकृति बनाई है, और उस लिंग की आकृति में तीन रेखाएं और उसके ऊपर एक बिंदु दिखाते हैं, और इसको कल्याणकारी कहते हैं, सदा शिव कहा जाता है। भगवान के लिए ये भी कहा गया है, बहुत सुंदर एक गीत गाते हैं, बिनु पग चलई सुनई बिनु काना, कर बिन करई करम विधि नाना। अर्थात क्या कि उसका जो स्वरूप है, उसका जो स्वरूप है वो भले निराकार है, लेकिन निराकार होते हुए भी वो फिर भी करण करावन हार है। खुद नहीं करता है लेकिन करवाता है, वो दिव्य शक्ति है।
चाहे पैर नहीं है तो भी चलता है, तो भी सुनता है, अपने बच्चों की वो सारी बात सुनता है। आप देखो पूरे भारतवर्ष में आज किसी भी डायरेक्शन में चले जाओ, बारह ज्योतिर्लिंगम की व्याख्या की गई है, मान्यताएं हैं बारह ज्योतिर्लिंगम। आज भारत में कोई भी ऐसा स्थान नहीं होगा, मैं समझती हूँ कोई ऐसा गांव नहीं होगा जहां पर ज्योतिर्लिंगम का मंदिर ना पाया जाए। आज सारे धर्मों की जो आ, हम देखें देवताओं की जो पूजा है वो स्टेट वाइज होती है। यूपी या ऊपर साइड में, नॉर्थ साइड में अगर हम देखें तो श्री कृष्ण की पूजा होती है। नीचे जाएं साउथ में तो श्री वेंकटेश की पूजा होती है। ईस्ट साइड में जाएं तो आज देवियों की पूजा होती है। यदि वेस्ट साइड में जाएं तो गणपति का मान्यता गाई हुई है। लेकिन पूरे भारतवर्ष में आज ज्योतिर्लिंगम शिव की पूजा पूरे भारतवर्ष में होती है। और एक खास बात जो शिव के मंदिरों की मान्यता है, शिव के हर एक मंदिर का जो नाम है वो गुणवाचक और कर्तव्यवाचक है। और हर नाम के पीछे नाथ और ईश्वर शब्द लगता है। नाथ और ईश्वर शब्द लगता है। जैसे नॉर्थ में जाएं तो हम कहते हैं अमरनाथ, अर्थात अमर, जो मरता नहीं है। हम अमर आत्माओं का भी वो नाथ है। ईस्ट में जाएं तो कहते हैं काशी विश्वनाथ। विश्वनाथ अर्थात जो समस्त विश्व का नाथ है। रामेश्वर, राम के भी जो ईश्वर थे उनको कहा रामेश्वर। वेस्ट में जाएं सोमनाथ, ये वो परमात्मा की बात हो रही है जो हमें ज्ञान का सोमरस पिलाता है। तो आप किसी भी भारत वर्ष में कहीं भी चले जाएं, सारे नाम गुणवाचक और कर्तव्यवाचक हैं। बबूल नाथ हमारे जीवन से बबूल जैसे कांटे निकालने वाला है। पाप कटेश्वर, महाकालेश्वर, कालों का भी काल, वो सच्चा महाकालेश्वर है। ये है पिता परमात्मा की महिमा। अक्सर देखा गया है कि जब भी शिव का मंदिर की स्थापना होती है तो सारे देवी देवताओं के मंदिर, सारे देवी देवताओं के मंदिर एक ही जगह होते हैं, लेकिन शिवलिंग की स्थापना अलग की गई है। क्यों?
तो प्रश्न उठता है, और उसका, उसको समझना भी आवश्यक है, क्योंकि वो सभी देवताओं का भी पिता परमात्मा है। सभी देवी देवताओं ने उस पिता परमात्मा को याद किया। जैसे कल हमने कहा था ना कि पुण्य आत्माएं अनेक अनेक हैं, पाप आत्माएं अनेक हैं, महान आत्माएं अनेक हैं, देव आत्माएं अनेक हैं, पिता परमात्मा एक ही है। राम ने रामेश्वरम में शिव की पूजा करी। क्यों? क्योंकि उनको पता था कि मैं जिससे युद्ध करने के लिए जा रहा हूं, आज उस रावण को जो इतना घमंड है, वो क्यों है घमंड? क्योंकि उसने ये शक्ति जो प्राप्त करी है अजय की, ये शिव की शक्ति उसे प्राप्त है। और युद्ध का रूल है कि यदि आपको ओपोनेंट को हराना हो तो आपको ओपोनेंट की शक्ति का पूरा ज्ञान होना चाहिए कि उसके पास क्या-क्या तीर तरकश है। यदि वो ज्ञान नहीं है तो आप वो युद्ध जीत नहीं सकते। इसलिए राम ने रामेश्वरम में शिवलिंग की स्थापना करके उसकी पूजा आराधना करी। तो राम के भी जो ईश्वर हैं, यदि आप कुरुक्षेत्र में जाएं तो वहां स्थानेश्वर की स्थापना हुई। तो दिखाते हैं कि जब श्री कृष्ण के साथ पांडव थे तो उन्होंने भी शिवलिंग की स्थापना करी और खुद भी पूजा करी और पांडवों को भी पूजा कराया। यदि श्री कृष्ण ही खुद परमात्मा थे तो उन्हें पूजा करने की, महादेव की पूजा करने की क्या आवश्यकता थी? और क्यों उन्होंने पांडवों की को भी पूजा कराई? अर्थात देवों का देव और देवियों का भी देव वो महादेव है। तभी आप देखो शिव शक्तियों की जितनी भी देवियां हैं उनकी जब हम आरती गाते हैं तो क्या कहते हैं? शिव शक्ति जी की आरती जो गावे वो मन वांछित फल पावे। तो ये जितनी भी देवियां दिखाई हैं ये परमात्म शक्तियां हैं। फिर दूसरी बात जो बड़ी इंपॉर्टेंट है, आप देखो शिवलिंग का जब मंदिर में स्थापना होती है तो कहा गया है कि सारे देवों को द्वार से अंदर लाया जाता है, लेकिन जहां शिवलिंग की स्थापना हो तो उसके ऊपर सदैव एक गुंबद बनाया जाता है, सही मायने में। और कभी भी शिवलिंग को द्वार से नहीं लाया जाता, उसको हमेशा ऊपर से ला करके रखा जाता है। क्यों?
क्योंकि शिव का जो जन्म है वो दिव्य और अलौकिक है। इसीलिए उनको क्या कहा गया? स्वयंभू। वो स्वयं धरती पर आकर के प्रकट होते हैं, ना कि किसी मां की कोख से जन्म लेते हैं। इसलिए शिवलिंग को कभी द्वार से नहीं लाया जाता। शिवलिंग के जितने भी मंदिर हैं, शिव के जितने भी मंदिर हैं, सदैव हमेशा ऊंचे स्थान पर दिखाए जाते हैं। लेकिन उन मंदिरों में खास बात है स्थापना की, कि शिवलिंग की जो स्थापना की जाती है वो मंदिर के गर्भ में थोड़ा नीचे झुका करके की जाती है। आप ये देखिए कि ये ऊंचाई है और उसके नीचे गड्ढा खोद करके शिवलिंग की स्थापना की जाती है। अर्थात क्या, वो निरअहंकारी है, उसे अहंकार नहीं है। इंस्टेड जितने भी देवी देवताएं हैं उनकी स्थापना जब मंदिरों में की जाती है तो हमेशा उनको एक ऊंचे स्थान पर रखा जाता है। तो शिव की ये सारे संतान, उनके बच्चे, जैसे एक फादर होता है ना, बड़ा निरहंकारी, ही फील्स हैप्पी कि उसके बच्चे आगे जा रहे हैं, तो बड़ा खुश होता है, उसको बड़ी आनंद की महसूसता होती है कि मेरे बच्चे बस मुझसे आगे जा रहे हैं। इसी प्रकार हमारा पिता परमात्मा कितना प्रसन्न होता है, कितना खुश होता है, अरे वाह मेरे बच्चे आगे जा रहे हैं। तो सारे देवी देवताओं के जो सिंहासन है सदैव ऊंची दिखाए हैं और बड़े सुंदर भव्य दिखाते हैं, और शिव के हमेशा गर्भ में दिखाते हैं। पर यहां पर भारतवासी एक गड़बड़ कर गए, एक गलती कर गए, और वो गलती क्या है, आइए आज उसे भी समझते हैं। उन्होंने शिव और शंकर को एक मान लिया, शिव और शंकर को एक मान लिया। अब यदि इन दोनों के स्वरूपों को हम देखें और समझें तो क्या स्वरूप में समानता है, हाँ या नहीं? चैट पे लिखिए, है स्वरूप में समानता? एक है ज्योति का स्वरूप और दूसरा है शरीर। अर्थात एक है निराकार ज्योतिर्बिंदु और दूसरा है साकार। एक है परमधाम का निवासी, परमधाम का निवासी, और दूसरा है सूक्ष्म लोक का निवासी। यदि इनके कर्तव्य देखो तो शिव अर्थात कल्याणकारी, शिव अर्थात कल्याणकारी, कल्याण करने वाला, वर्ल्ड बेनिफैक्टर।
और यदि यहां देखो तो शंकर अर्थात विनाशकारी, विनाशकारी। तो ना तो स्वरूप की समानता है, ना नाम की समानता है, ना कर्तव्य की समानता है, ना रहने की जगह की समानता है। तो हमने इसको दोनों को इक्वल क्यों कर दिया? तो यहां पर कहा जाता है कि शिव के जो ये शंकर का जो ये स्वरूप दिखाया है, शंकर का सदैव परिवार दिखाते हैं, शंकर, पार्वती और दो बच्चे, और पूरे परिवार को दिखाया है कि पूरा परिवार मिलकर के शिव की आराधना करता है, शिव की पूजा करता है। तो उसके बाद लोगों ने कहा कि महादेव ने अमरनाथ पर पार्वती को कथा सुनाई। प्रश्न उठता है कि शंकर जी अपनी ही कथा सुनाए तो ये बोल सकते हैं ना कि भाई मैं अपनी एक स्टोरी तुमको सुना रहा हूं। ये क्यों बोला कि महादेव ने अमरनाथ पर शिव की कथा सुनाई? अर्थात क्या कि इनको एक बड़ा इंपॉर्टेंट पोर्टफोलियो मिला था, बहुत इंपॉर्टेंट पोर्टफोलियो, और वो पोर्टफोलियो था कि जैसे ही ये अपना तीसरा नेत्र खोले तो सारी सृष्टि का विनाश हो जाए। तो जैसे कोई कंट्री होती है ना, कंट्री में बहुत से मिनिस्टर्स होते हैं, पूरा मिनिस्टीरियल कैंडिडेचर होता है, लेकिन उसका कंट्रोलर कौन होता है? या तो प्राइम मिनिस्टर होता है या प्रेसिडेंट होता है। अगर प्रेसिडेंट रूल है तो प्रेसिडेंट की बात माननी होती है। भले डिस्ट्रक्शन का, भले उसका जो सिक्योरिटी और ये सारा एक मिनिस्टर है, उसके पास सारी पावर्स हैं, उसके पास सारे आर्म्स एंड एम्यूनिशंस हैं, लेकिन क्या वो अपनी मर्जी से लड़ाई छेड़ देता है? नहीं, वो हमेशा अपने से बड़ों से डिस्कस करता है। सिमिलरली शंकर को सदैव शिव की याद में दिखाया है, क्योंकि इनको जो पोर्टफोलियो मिला था वो मोस्ट इंपॉर्टेंट था कि तुम मेरी याद में बैठो, और जब तुम याद में बैठोगे तो तुम्हारे अंदर इतनी शक्ति आ जाएगी कि जब तुम तीसरा नेत्र खोलोगे तो इस पुरानी सृष्टि का विनाश और नई सत सृष्टि की स्थापना हो जाएगी। तो ये पोर्टफोलियो यहाँ शिव को मिला था और शंकर को मिला था। उसी के पश्चात दिखाते हैं कि शिव त्रिमूर्ति त्रिदेव का रचयिता है।
आप देखो ब्रह्मा, विष्णु, शंकर, इन तीनों की उत्पत्ति सदैव लाइट से दिखाई है। जितने भी देवी देवताएं हैं हर एक के पेरेंट्स दिखाए हैं, माँ बाप दिखाए हैं, लेकिन ये जो तीन देवी दे, देवी देवताएं हैं, ये तीन जो देवताएं हैं अर्थात ब्रह्मा, विष्णु, महेश और शंकर जिसको हम कह सकते हैं, इन तीनों का जो उत्पत्ति है, बर्थ है, वो सदैव लाइट से दिखाया है। लाइट अर्थात ज्योति बिंदु से। तो ये तो हुई भारत में ज्योति की मान्यता। लेकिन अगेन आप यही कहेंगे ना कि हम इस बात को कैसे मान लें, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप, कैसे मान लेंगे? तो आइए इस बात को भी आज समझते हैं और इस बात को भी आज प्रूव करते हैं कि लोगों ने इसको कैसे भगवान माना। और भगवान मानने की कसौटी हमारी वही पांच बातें रहेंगी: सर्वधर्म मान्य, सर्वोच्च, सर्वोपरि, सर्वज्ञ और सर्वगुणों में अनंत। तो आइए चलते हैं इस जर्नी पर। तो सबसे पहली बात है कि it he should be acceptable to all. तो भगवान के लिए कहा गया है, हर धर्म वाले ने कहा कि भगवान को किसी ने अल्लाह कहा, किसी ने उसे गॉड कहा, किसी ने उसे हे परवरदिगार कहा, किसी ने उसे फादर कहा, किसी ने भगवान कहा, डिफरेंट डिफरेंट ईश्वर कहा, ईश्वर अल्लाह तेरो नाम, सबको सदमती दे भगवान। इन्हीं रूपों से हमने भगवान को याद किया। अब सबसे पहले आते हैं इस्लामिज्म में। तो कहा जाता है कि मक्का में ओरिजिनली, जो मक्का दिखाते हैं ना, वहां पे ओरिजिनली लगभग 360 देवी देवताएं थे और हर व्यक्ति वहां पर उनको अल्लाह के रूप में पूजा करता था। फिर समय आया जब मोहम्मद पैगंबर साहब आए तो उन्होंने कहा नहीं नहीं, ये इतना कंफ्यूजन नहीं है, भगवान एक है, अर्थात अल्लाह एक है, उसको एक के रूप में पूजो, याद करो। इन लोगों ने इस बात को नहीं माना, कंफ्यूजन हो गई। उन्होंने कहा भाई हम आपके हाथ जोड़ते हैं, आप प्लीज यहाँ से जाइए, आप मक्का मदीना में जाकर के अपना प्रचार करें। मोहम्मद साहब चले गए मदीना। मदीना में भी उन्होंने यही प्रचार किया कि वह अल्लाह जो है वह एक है। तब कहते हैं कि जब ये लड़ाई झगड़ा छिड़ा तो ऊपर से ये काबा का जो पत्थर है, ये जो सुंदर काबा का पत्थर आप देख रहे हैं ना यहाँ पर, ये काबा का पत्थर ऊपर से नीचे गिरा।
और कहा कि तुम मुझे इस स्वरूप में पूजो, जिसको ये नूरे इलाही कहते हैं, संगे अस्वद कहते हैं। तो सिर्फ एक यही धर्म है जहां पर लोग कहते हैं कि कुछ भी करो लेकिन जीवन में एक बार हज जरूर करो। और हज में ये लोग क्या करते हैं कि इसके सात बारी चक्कर लगाते हैं, सात बारी। आप देखो ये सिर्फ हिंदू धर्म में और मुसलमान धर्म में है कि सात बारी धर्म, सात बारी चक्कर लगाना, और उसके बाद ये शैतान को पीटते हैं और अपने जितने भी पुराने हिसाब किताब हैं उनको स्मृति में ला करके ऊपर वाले के सामने उनको कबूल करते हैं। और फिर ये कहते हैं कि हे परवरदिगार, हमारा हज कबूल हो, हमारा हज कबूल हो। इस पवित्र काबा के पत्थर को ये चूमते हैं और इसको चूम करके ये कहते हैं हे नूरे इलाही, अर्थात वो नूर है, वो एक परम आत्मा है। इन्होंने उस ज्योति स्वरूप को नूरे इलाही कहा। अब आगे चलते हैं ज्यूइश धर्म में, यहूदी धर्म में। तो यहूदी धर्म में कहा जाता है कि जब मोजेस पहाड़ पर गए तो वहां उनको टेन कमांडमेंट्स मिले। टेन जो पूरे कमांडमेंट्स बहुत सुंदर दिखाते हैं होली बुक, वो उन्हें मिली। तो वो ऊपर से गिरी और इन्होंने कहा कि हे प्रभु, मैं जब इसको नीचे लेकर के जाऊंगा तो मैं लोगों को क्या कहूंगा कि ये क्या है? तो उन्होंने, और ये किसने तुम्हें दिया? तो उन्होंने कहा ये जीवन जीने के टेन कमांडमेंट्स हैं और तुम कहना कि तुम्हें ये जेहोवा ने दिया, अर्थात लाइट ने दिया, सुप्रीम लाइट ने तुम्हें ये टेन कमांडमेंट्स दिए। तभी आप देखो क्रिश्चियनिटी में जो पोप की गद्दी दिखाई है वो है वेटिकन सिटी में, और वेटिकन सिटी का जो चर्च है वहां पर किसी और की प्रतिमा नहीं बनाई है, वहां पर ये ज्योति का स्वरूप दिखाया है, जेहोवा, सुप्रीम लाइट। तभी आप देखें कि क्रिश्चियनिटी में भी, क्रिश्चियनिटी में भी क्राइस्ट ने क्या कहा? God is light and might and I am son of God. मैं उस पिता परमात्मा का बच्चा हूं। पर वो पिता परमात्मा कौन है? वो point of light and might है। आगे चलते हैं तो गुरु नानक साहब ने सिखिज्म में क्या कहा? बहुत सुंदर महावाक्य इन्होंने भी उच्चारित करे। इन्होंने कहा एको ओमकार, अर्थात भगवान एक है, गॉड, गॉड इज वन, निराकार है।
निर्वैर है, सतनाम वाहे गुरु, वही सच्चा नाम है, निराकार है, ज्योति का स्वरूप है, अकाल मूर्त है, कोई काल उसे खा नहीं सकता। He is much beyond that. और वही सच्चा बादशाह है। कितना सुंदर व्याख्या इन्होंने कहा है, भी सत होसी भी सत। तो अभी तक आप किसी भी धर्म में देखें, उसने ज्योति कहा, परवरदिगार कहा, नूरे इलाही कहा, निराकार ज्योति स्वरूप कहा। हर हर धर्म ने उसकी ज्योति की व्याख्या करी। और आगे चलते हैं जैनिज्म में। जैनिज्म में दिखाते हैं इनके 24 तीर्थंकर, जिनको ये डेटीज मानते हैं, देवी देवताओं का स्वरूप मानते हैं। और तीर्थंकरों के लिए कहा गया है कि यह किसकी याद में बैठे थे? वो सिद्ध शिलापति ज्योति की याद में ये बैठे थे। और कहा जाता है कि जब भी दिवाली के आसपास आते हैं ना, तो ये जब पूजा करते हैं तो ये किसको याद करते हैं? उस शिव धाम को हम प्राप्त हो, उस शिव धाम को प्राप्त हो। और इनके उसमें माना जाता है कि ज्ञान, दर्शन और चरित्र, इसका सुधार करना है। ज्ञान मिला, ज्ञान से रोशनी मिली, उससे हमारे चरित्र ऑटोमेटिकली परिवर्तित होते हैं और ऑटोमेटिकली फिर मेरे को दर्शन होता है कि कैसे मैं उस परमात्मा की याद में अपने स्वरूप को टिका सकूं। तो कितना सुंदर है, हर एक ने उस ज्योति की याद करी। यदि हम महात्मा बुद्ध को देखें तो उन्होंने भी क्या कहा? उन्होंने किसी मूर्ति पूजा के लिए नहीं कहा, उन्होंने कहा निर्वाण को प्राप्त करना है। और वो निर्वाण क्या है? Beyond any illusions, beyond in मूर्ति पूजा के, सिर्फ उस परमात्मा की याद में रहना है। जब यही धर्म जापान में गया तो जापान में ये एक बहुत सुंदर लाल रंग का पत्थर जो कि शिवलिंग का आधा आकार है, इसकी पूजा करते हैं। ढाई फीट दूर और ढाई फीट ऊंचा इसको रखते हैं और इस पत्थर का नाम होता है चिन कौन शेकी, अर्थात शांति का दाता, वो एक पिता परमात्मा है। और आगे चलते हैं, यदि पारसियों के अग्यारी में जाएं, जो उनका होली टेम्पल है जिसको कहते हैं फायर टेम्पल, तो जब पारसी भी ईरान से आए थे तो वो अपने साथ क्या लाए थे? वो इस आग के टुकड़े को लेकर आए थे और इस आग को ये अखंड ज्योति का स्वरूप मानते हैं।
उस आग को ये उस परमात्मा का स्वरूप मान करके उसकी पूजा आराधना करते हैं और आगे चलते हैं। तो आते हैं हमारे साईं बाबा। साईं बाबा ने क्या कहा? अल्लाह मालिक, मौला मालिक, सबका मालिक एक। और हमेशा उनकी उंगली ऊपर की तरफ थी। तो आप देखो, किसी भी धर्म में, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, किसी भी धर्म में, समस्त भारतवर्ष में, और न केवल भारतवर्ष में अपितु पूरे संसार की आत्माओं ने उस ज्योति स्वरूप को परमात्मा का की तरह माना। चाहे हिंदुइज्म में देखें, चाहे ताओइज्म में देखें, पाथ दैट गाइड्स, सिखिज्म में देखें, जुडाइज्म में देखें, इस्लामिज्म में देखें, जैनिज्म में देखें, बुद्धिज्म में देखें, अफ्रीकन ट्रेडिशंस में देखें, सुप्रीम क्रिएटर करके वो मानते हैं, क्रिश्चियनिटी में देखें, नेटिव अमेरिकन्स को देखें, ग्रेट स्पिरिट के रूप में हर व्यक्ति ने उस परमात्मा को माना, अर्थात he was universally accepted as a point of light and night. अब आता है वह सुप्रीम अथॉरिटी है, सर्वोच्च है। तभी क्या कहा गया कि शिव शंभू, ये थोड़ा विकृत शब्द है, वास्तविक शब्द क्या है? स्वयंभू, स्वयं धरती पर आकर के प्रकट होता है। उसका कोई माता पिता नहीं है, मां की कोख से उसने जन्म नहीं लिया, प्रकट हुआ। उसका जन्म दिव्य और अलौकिक है। उसका ना कोई माता पिता है, ना कोई टीचर है, ना ही कोई उसका, उससे भी ऊपर कोई भगवान है, ना ही उसका कोई गाइड है, ना, ना ही कोई उसका फ्रेंड हो सकता है। यस, लेकिन क्योंकि फ्रेंड बराबरी से होती है, वो सुप्रीम लिबरेटर है, वो वर्ल्ड बेनिफैक्टर है, वो सुप्रीम प्रिसेप्टर है, खुद का माता पिता, टीचर, सखा, सब कुछ है वो। वो स्वयं सर्वोच्च है। तभी भारतवर्ष में शिवरात्रि मनाई जाती है। अब शिवरात्रि का अर्थ क्या है? कुछ लोग कहते हैं कि भाई वास्तव में शिवरात्रि के दिन उसका बर्थडे मनाते हैं। बात तो सही है कि है तो बर्थडे, लेकिन मानो आज संसार में भी कई बच्चे पैदा होते हैं, वो रात को पैदा होते हैं, तब भी हम क्या कहते हैं, आज मेरा बर्थडे है, होता है ना। लेकिन क्यों भगवान के लिए कहा गया कि ये रात्रि है? क्योंकि ये जो शिवरात्रि है ये कालवाचक है।
भगवान जब इस धरा पर आते हैं तो क्या कहा गया? यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारतः अभ्युत्थानम अधर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहम्। धरती पे घोर अत्याचार, पापाचार, दुराचार, हर घर के अंदर दुर्योधन, दुशासन, शकुनी जैसे लोग जब आ जाते हैं तब मैं इस धरती पर आता हूं। क्या मतलब है दुर्योधन का? मतलब क्या है दुर्योधन? मतलब कि ऐसे लोग जिनको धन का उपयोग करना नहीं आता। दुशासन माना अनुशासनहीनता हो गई है। आप देखो, सो रहे हैं, सोते ही जा रहे हैं, नहाने का कोई नाम और निशान नहीं है, खाते हैं बिना नहाए धोए खा लेते हैं, सारे अनुशासनहीनता। पुराने का जमाना है आज। And then we say, interestingly we say we have evolved. Yes, we have evolved. Technology, yes, we have evolved, but we are losing. हम कहीं ना कहीं अपनी जो क्वालिटीज है ना, उनको खोते जा रहे हैं। हमारी जो शांति है, हमारी जो शक्ति है, हमारा जो ग्रेस है ना, हम आज का मनुष्य उसे खोता जा रहा है। तो भगवान ऐसे समय पर धरती पर आते हैं, इसीलिए उनको कहा गया है वो अजन्मा है, जन्म नहीं लेता, माँ की कोख से जन्म नहीं लिया, अजन्मा है। क्योंकि अजन्मा है इसलिए मृत्यु, जन्म मृत्यु से परे है। अकाल मूर्त है, काल उसे खा नहीं सकता, कोई नहीं खा सकता उसको, वह कालों का काल है। वो जब आता है, that's when he tells us about the time. बच्चे, अब ये समय है परिवर्तन का, और ये समय परिवर्तन जो मांग करता है वो मांग करता है ट्रांसफॉर्मेशन। तो ये रात्रि सिग्निफाइज विकार, यहाँ पर विकारों की घोर अंधियारी रात है। आप देखो आज दिन दहाड़े सब कुछ होता है। दिन दहाड़े कोई व्यक्ति जाता है, चेन स्नैचिंग, मार पीट, खड़े खड़े लोग किसी का कत्ल कर जाते हैं। बात क्या थी? उसने मेरी जगह पे गाड़ी पार्क कर दी। रेज। क्या इसको अंधकार नहीं कहेंगे? या और कोई अंधकार की हम कल्पना करते हैं कि कोई और नया अंधकार आएगा तब वो भगवान आएगा? वो कहता है बच्चे, इतना घोर पापाचार, अत्याचार, दुराचार फैलता जा रहा है। That is when he comes. और जब वो आता है तो वो इस घोर रात्रि को घोर सोझरे में कन्वर्ट कर देता है। तभी भगवान को कहा गया वो सर्वोपरि है, सर्वोपरि है, अर्थात सब चक्रों से न्यारा है, बियॉन्ड है।
जन्म मृत्यु का चक्र, देह देह के संबंधों का चक्र, क्योंकि जन्म नहीं लेता तो मृत्यु नहीं है, जन्म नहीं है तो ना देह है ना देह के संबंध है, ना देह देह के संबंध है तो कर्म भी नहीं है, ना कर्म है ना कर्म का फल है, क्योंकि जिसने जन्म लिया वो कर्म तो करेगा ही ना। कई लोग कहते हैं नहीं कर्म कैसे करेंगे, मैं तो शांति से यूं बैठ गई। नहीं, जैसे ही आत्मा शरीर में आई कर्म चालू। कैसे? सांस ले रहे हैं ये भी तो कर्म ही है ना, देख रहे हैं ये भी तो कर्म है ना, देख रहे हैं बोल कुछ नहीं रहे तो भी तो कर्म कर रहे हैं ना। तो ये कर्म कर्म के फल से भगवान न्यारा है। तो कर्म कर्म के फल से न्यारा है तो पाप पुण्य से भी न्यारा है, और इन सब से न्यारा है तो सुख दुख से भी पार है। तभी कहते हैं पार ब्रह्म परमेश्वर तुम सबके स्वामी। तो ही इज बियॉन्ड. पर मजे की बात यह है, परे होते हुए भी सर्वज्ञ है। इसीलिए क्या दिखाया है कि शिवलिंग पर तीन रेखाएं दिखाई हैं और उसके ऊपर एक आंख दिखाते हैं, बड़ी सुंदर आंख। क्या मतलब है इसका, कभी सोचा? या ठीक है बना देते हैं तो हम भी देख लेते हैं, ऐसा नहीं। हर चीज का नॉलेज होना जरूरी है, क्योंकि जब नॉलेज मिलती है ना तो बुद्धि एकदम खुल जाती है, फिर मजा आता है कोई काम करने के लिए। आप देखो कोई चीज आपकी मदर ने कह दिया या पेरेंट्स ने कहा या बड़े बूढ़ों ने कहा भाई ये कर लो, ये क्यों कर लें, आजकल तो हर चीज का आंसर चाहिए ना। तो आज भगवान हमें एक एक गुत्थी खोल रहा है। तो ये जो तीन रेखाएं दिखाई है ना, ये है त्रिकालदर्शी। वो भगवान जो है त्रिनेत्री है, अर्थात he gives us this third eye of knowledge, wisdom. ये जो तीसरा ज्ञान का नेत्र मुझ आत्मा का खोल रहा है, मेरे को समझ मिल रही है। I am getting to understand. आज दिन तक सोचते थे मैं ये हूं शरीर, ये मेरे शरीर के साथ ये मेरे संबंधी है, ये मेरा घर है, ये मेरा ऑफिस है, ये मेरी पोजीशन है, पर सब रखा रह जाता है यहीं पर जब वो व्यक्ति चला जाता है। अच्छा, आज मैं आपको ये इंट्रोडक्शन देती हूँ क्योंकि वो उससे रिलेटेड है। कल मैं कहीं और ट्रैवल कर रही हूँ, मैं किसी और टाइप के लोगों से मिल रही हूँ, प्रोबेबली मेरे ऑफिस के लोग हैं, तो वहां मेरा इंट्रोडक्शन डिफरेंट होगा, पर मैं तो स्टिल एग्जिस्ट करती हूँ ना। तो इसी प्रकार भगवान हमें हर चीज का ज्ञान देता है, तो वो हमारी थर्ड आई ऑफ विजडम खोलते हैं। भगवान को त्रिकालदर्शी कहा क्योंकि उन्हें आदि मध्य अंत का संपूर्ण ज्ञान है, पूरा ज्ञान है। He has that clear understanding, आदि मध्य अंत, टाइम का पूरा, काल का पूरा चक्र जो है उसका पूरा उसको नॉलेज है। उसको त्रिलोकी नाथ कहा, तीनों लोकों का उसको ज्ञान है। और उसे त्रिमूर्ति कहा क्योंकि वह त्रिदेव का रचयिता है, ब्रह्मा विष्णु शंकर। तो आप देखो हमने जो डिस्कस किया था कि ये तीन लोक का चित्र, कॉर्पोरियल वर्ल्ड जिसको हमने कहा साकार मनुष्य लोक, फिर है ये ब्रह्मलोक अर्थात परम धाम जिसको हम कह सकते हैं पार निर्वाण धाम, जिसको हम कह सकते हैं सातवां आसमान, जिसको हम कह सकते हैं शांति धाम। हाँ, इसके बहुत से नाम हैं, किसी भी हर धर्म में इसको डिफरेंट नाम से पुकारा गया। और ये है सूक्ष्म लोक जहां ब्रह्मा विष्णु शंकर अपने एंजेलिक स्वरूप में निवास करते हैं। तो ये पूरा ज्ञान हमें स्वयं परमात्मा ने दिया। फिर त्रिदेव का रचयिता है ब्रह्मा विष्णु शंकर, जिसको कहते हैं G O D, generation operation destruction. वो त्रिमूर्ति है और तीनों मूर्तियों का रचयिता है। ब्रह्मा के द्वारा स्थापना कराते हैं, विष्णु के द्वारा पालना कराते हैं और शंकर के द्वारा आसुरी सृष्टि का विनाश कराते हैं। ये परमात्मा के दिव्य कर्तव्य है। तभी आप देखो, जब हम शिवरात्रि मनाते हैं तो शिवलिंग के ऊपर तीन आ, ये जो लीव्स होती है ना, इसका बेलपत्र चढ़ाया जाता है। क्या लॉजिक है इसका? और कहा जाता है कि सारी तीनों की तीनों जो लीव्स हैं वो जुड़ी हुई होनी चाहिए, सेपरेट नहीं होती, वो तीनों जुड़ी हुई होनी चाहिए। क्या अर्थ है कि जो ये त्रिमूर्ति परमात्मा है, ये तीनों उसकी क्रिएशंस हैं, Brahma Vishnu Shankar, generation operation destruction. और ये तीन पत्र का बेल पत्र भगवान के ऊपर चढ़ाया जाता है, तभी उसको कहा गया है त्रिदेव का रचयिता, क्रिएटर। अब आप कहेंगे भाई ये तो सिर्फ हिंदू माइथोलॉजी में है, इंडियन हमारे हिंदुइज्म में नहीं। यहां पर इस बात को आज समझिए कि हर धर्म में भगवान के इन तीन क्रिएशंस का, थ्री होली क्रिएशंस की मान्यता कही गई है। सुनिए कैसे। ब्रह्मा को कहा, ब्रह्मा के द्वारा उन्होंने स्थापना कराई, विष्णु के द्वारा पालना कराई और शंकर के द्वारा विनाश। ये हिंदू माइथोलॉजी में। अब यदि आप इस्लामिज्म में देखें तो उन्होंने कहा जिब्रिल अर्थात जो सबक अर्थात ज्ञान देने वाला, मिकेल, मिकेल अर्थात रोजी रोटी देने वाला, अर्थात क्या, ऑपरेशन, पालना करने वाला, और इसराफिल, इसराफिल अर्थात कयामत लाने वाला। हो गई ना तीनों बातें। अब आगे चलते हैं। क्रिश्चियनिटी में इसको कहा creator of three holy spirits, अर्थात generator, operator, destructor, G O D. ये तीन कर्तव्य भगवान के कहे गए।
अब यदि आप आए सिखिज्म में, तो सिखिज्म में भी इसकी मान्यता है। उन्होंने कहा एक है संस्कारी, दूसरा है भंडारी और तीसरा है, तीसरा लाए एक लाए दीवान, अर्थात वो डिस्ट्रक्शन लाता है। तो ये तीनों आप किसी भी धर्म में चले जाएं, भगवान के ये जो तीन कर्तव्य हैं इसकी मान्यता गाई हुई है। तभी परमात्मा को कहा सत्यम शिवम सुंदरम। सत्य है, वो हमें सत्य ज्ञान देता है, थर्ड आई ऑफ विजडम देता है। इसीलिए उसे शिवम कहा। शिवम अर्थात कल्याणकारी। वी अंडरस्टैंड कि वो कल्याण, वर्ल्ड बेनिफैक्टर है और हम उसके बच्चे, हम भी कल्याणकारी हैं। जो हो रहा है वो भी कल्याणकारी, जो हो होएगा वो भी कल्याणकारी और जो हुआ वो भी कल्याणकारी। भगवान कहता है हर चीज कल्याणकारी है बच्चे। और फिर कहा सुंदरम, तो जो उसकी रचना है हम बच्चे, भगवान कहता है कितनी सुंदर है, कितनी ब्यूटीफुल क्रिएशन है मेरी, खुद भी सुंदर, उसकी रचना अति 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 सुंदर। हर हर व्यक्ति, हर एक्टर का अपना अपना रोल है, इसीलिए उसे कहा गया सत्यम शिवम सुंदरम। फिर कहा जाता है वह सर्व गुणों में अनंत है, जिसके लिए मैं कल सुना रही थी आपको कि सारे सागर को स्याही बनाओ, मां शारदा ने कहा इस बात को, सारे वन को लेखनी बनाओ और सारी धरती को यदि हम वो बना दे, कागज बना दे। और स्वयं मां शारदा बैठ करके इसकी महिमा लिखे, तो भगवान की महिमा इतनी अपरम अपार है कि लिखी नहीं जा सकती। ज्ञान का सागर, प्यार का सागर, आनंद का सागर, सुख का सागर, शांति का सागर, ये परम पिता परमात्मा के एट्रीब्यूट्स हैं, ये उसकी शक्तियां हैं, भंडार है। हम भंडारी हैं। वो कहता है कि तुम मुझसे कनेक्ट करो बच्चे, मैं तुम्हें सब कुछ देने के लिए बैठा हुआ हूं। तो वो हर सर्व गुणों में अनंत है। जो हमें जीवन में सात बातें चाहिए, love, peace, happiness, purity, truth, spiritual powers, भगवान कहता है बच्चे मैं इसका सागर हूं, अनंत हूं, अंत नहीं है। 24/7, 365 days in a year, तुम्हें जितना चाहिए मुझसे लेते रहो। तो यदि आप देखें कि भगवान सर्वधर्म मान्य कैसे है, ये हमने देखा। हर धर्म में उसकी ज्योति स्वरूप की व्याख्या मानी गई, हर धर्म में उसको माना गया ज्योति स्वरूप में। सर्वोच्च है, सबसे ऊंचा है, सर्वोपरि है।
बियॉन्ड है, सर्वज्ञ है, परे होते हुए भी ज्ञान का सागर है और सर्व गुणों में अनंत है। तभी उस परमात्मा के ऊपर हम क्या चढ़ाते हैं? अख धतूरा, बेलपत्र। अख धतूरे का क्या मतलब है? अर्थात जो हमारे अंदर ये वाइसेस हैं, कंकड़ हैं, कटीले संस्कार हैं, वो हम उस परमात्मा के ऊपर स्वाहा करते हैं। इसीलिए उसका नाम क्या पड़ा? भोलानाथ। भोलानाथ। देखो, राम को भी शक्ति दी तो रावण को भी शक्ति दी। भोला है, इतना इनोसेंट है कि हर रजा में, कहते ना तेरी हर रजा में हम राजी हैं। भगवान कहता है बच्चे बस मुझे तुम्हें सच, तुम्हारा सच्चा दिल चाहिए। और ये प्रतीक दिखाया है, ये जो दिखाते हैं ना अख धतूरा, अर्थात ऐसे कटीले जो हम लोगों के संस्कार थे वो भी हम भगवान के ऊपर स्वाहा करते हैं। तभी कभी शिवलिंग का जो प्रसाद है ना वापस नहीं मिलता, क्योंकि वापस लेने योग्य ही नहीं होता, कभी नहीं वापस मिलता। अख धतूरा कटीले संस्कार स्वभावी तो चढ़ा रहे हैं, सारे देवी देवताओं पर तो आप बड़ी अच्छी फूल मालाएं सब कुछ चढ़ाते हैं, लेकिन परमात्मा के ऊपर हम क्या चढ़ाते हैं? ये कटीले स्वभाव संस्कार चढ़ाते हैं। This completes our complete introduction of Almighty. परमात्मा का नाम शिव, शिव अर्थात कल्याणकारी, परम पवित्र, शांति का दाता। Photo identification proof, point of light and might. Qualification क्या है? Ocean of all the powers and virtues, सब चीजों का अथाह सागर है। एड्रेस क्या है उसका? परमानेंट एड्रेस क्या है? वो है परम धाम। परम धाम का रहने वाला है। सोल वर्ल्ड कहो, मोक्ष धाम कहो, पार निर्वाण धाम कहो, शांति धाम कहो, सातवां आसमान कहो, ब्रह्म महातत्व कहो, कुछ भी कह सकते हो। ये वहां का शांति लोक का रहने वाला है। और उसका प्रेजेंट ऑक्यूपेशन क्या है? हम बच्चों का तीसरा नेत्र खोल, ये सच्चा ज्ञान देना, टू ट्रांसफॉर्म। हम उसे क्या कह के बुलाया? आपने कहा हे पतित पावन आओ, हम पतितों को पावन बनाओ। तो उसका कर्तव्य है, उसको स्मृति है, आपने जिस तरीके से उसको बुलाया, भगवान कहते हैं मैं आया हूं तुम बच्चों को, दुखियों को सुखी बनाने, पतितों को पावन बनाने, ये मेरा कर्तव्य है, मैं इसलिए आया हूं। इसीलिए उसे कहा जाता है करण करावन हार। खुद नहीं करता लेकिन करवाता है। कैसे करवाता है वो हम आगे के सत्रों में सीखेंगे। This completes our complete introduction of Almighty Father. Complete introduction. कैसे सर्वधर्म मान्य है, सर्वोच्च है, सर्वोपरि है, सर्वज्ञ है, सर्व गुणों में अनंत है।
क्या अर्थ है भगवान के नाम का? गुणवाचक, कर्तव्यवाचक। उसकी पूरी जो पूजा है ना, पूरे भारतवर्ष में हुई। बाकी सब देवी देवताओं की स्टेट वाइज है, सिटी वाइज है, हर एक की, लेकिन परमात्मा परम है, आत्माओं का पिता है, वो भी ज्योति बिंदु स्वरूप है, point of light and might है। और क्यों हम शिवरात्रि मनाते हैं, हमने इस बात को भी समझा। तो अब आपके स्क्रीन पे आ गया आपका होमवर्क। आज से लेकर कल तक हम जो होमवर्क करेंगे कि I am a soul, ये तो हमने रियलाइज किया, और मैं कैसी आत्मा हूं, ज्योति बिंदु की तरह, लाइट एंड माइट, ये मेरा स्वरूप है। तो I think अभी धीरे धीरे इस स्वरूप में स्थित होना हमारे लिए सहज हो रहा है। अभी मैं अपने आप को याद दिला रही हूँ, हाँ मैं ये हूँ। अब आज हमने समझा कि हमारा पिता परमात्मा वो भी ज्योति बिंदु स्वरूप है और वो सब चीजों का सागर है। उसका सही इंट्रोडक्शन हमको मिला। And I belong to him, वो मेरा पिता है। कितनी सुंदर बात है ना कि आज कोई बच्चा सोचे कि भाई इस मोहल्ले का जो आ, लीडर है वो मेरा पिता है, तो बड़ा खुश होता है। या इस देश का जो प्राइम मिनिस्टर है वो मेरा पिता है। और हम बच्चों का पिता कौन है? परम पिता, जिसको सारे धर्म की आत्माएं मानती हैं। वो एक है, वो निराकार है। अक्सर लोग कहते हैं हाँ हाँ all roads lead to Rome. नहीं, जिस व्यक्ति को हम रेफर करते हैं, जैसे मैंने कहा ना कि अगर आप माँ बोल रहे हो तो आप माँ कह सकते हो, कोई उसे चाची कहेगा, कोई उसे नानी कहेगा, कोई उसे काकी कहेगा, लेकिन रेफर वो सब एक ही को कर रहे हैं। इसी प्रकार पिता परमात्मा एक है और वो ज्योति बिंदु स्वरूप है। तो आइए चलते हैं एक बहुत सुंदर यात्रा पर। सभी तैयार हैं? मन बुद्धि से बैठ जाए, रिलैक्स होकर के बड़े प्यार से बैठ जाए। और आज बहुत खुशी का दिन है। इतने वर्ष, इतने साल बीत गए, कभी समझा ही नहीं ज्योति बिंदु है कौन। इच्छा करती थी उस परमात्मा को याद करें, उस परमात्मा से बात करें, लेकिन जीवन में आज पहली बारी इस समझ मिली कि वो कौन है। ज्योति स्वरूप, point of light and mind. जिस प्रकार मैं आत्मा भी भ्रकुटी के मध्य विराजमान हूं, उसी प्रकार पिता परमात्मा ज्योति बिंदु, गुणों में सिंधु, सागर है। कुछ देर के लिए इस देह से उपरांत मैं एक चमकता हुआ सितारा स्लोली अपने आप को डिटैच करें और बड़े प्यार से उस पिता परमात्मा के सामने स्वयं को देखें। लाल सुनहरा देश और मेरी आंखों के सामने वो पिता परमात्मा सूर्य के न्यायी शांति से जाकर उसके सामने खड़े हो जाएं। परमात्मा शक्तियों का अनुभव करें। पिता परमात्मा सर्वशक्तिवान, शक्तियों में अनंत, उसकी शक्तियों की किरणें मुझ आत्मा में पड़ती जा रही है। शांति की शक्ति, प्रेम की शक्ति, सुख की शक्ति, आनंद की शक्ति समाते जाए स्वयं के अंदर, भरते जाए अपने अंतर को।
जैसे कोई प्यासा कुएं के पास आ जाए तो उसका अंतर तृप्त हो जाता है, उसी प्रकार जन्म जन्म से मेरी आत्मा उस परमात्मा परिचय, उस सागर से मिलने के लिए बेताब थी। आज पता चला वो तो मेरा पिता है और मैं उसकी संतान। एकदम समान स्वरूप है हमारा, लेकिन पिता परमात्मा सब चीजों में अनंत है। उसकी शक्ति से इसी स्मृति में वापस आए और इसी स्थिति में स्थित रहे। शांति के सागर पिता परमात्मा की हम संतान है। ओम शांति शांति शांति, ओम शांति। तो जो हम लोगों ने जीवन में पाया है उसको हम औरों को भी देंगे और साथ-साथ इसको यूज भी करेंगे। तो सभी साढ़े नौ बजे फिर से मिलकर के अपने भाई बहनों को जो आज कोई ना कोई बीमारी से, दुख से ग्रसित हैं, हम सभी लाइट हाउस बन, माइट हाउस बन, इन सबको शक्तियों का दान देंगे। और फिर हम कल इस अपनी जर्नी को आगे जारी रखेंगे। और कल का हमारा टॉपिक रहेगा जो आप सभी ज़रूर सीखना भी चाहते होंगे, राजयोग। राजयोग क्या है, राजयोग कैसे सीख सकते हैं, अर्थात मेडिटेशन क्या है और मेडिटेशन की क्या कला है, इसके विषय पर हम सीखेंगे। तब तक के लिए ओम शांति शांति।
तो यदि आप में से किसी के कोई सवाल हैं तो ज़रूर हमारे साथ शेयर करें। एंड जी।
ओम शांति सिस्टर। सभी ने बहुत अच्छे से सेशन अटेंड किया है और सवाल तो बहुत सारे आए हैं, लेकिन समय की सीमा को देखते हुए मैं दो ही प्रश्न करेंगे, पूछूँगी आपसे, और बाकी के क्वेश्चंस हम आने वाले सेशन में सबके आंसर्स आपको देंगे।
जी। ज़रूर।
तो पहला प्रश्न है कि देवता और परमात्मा में क्या अंतर है?
बहुत सिंपल सी बात है कि जैसे मनुष्य है ना, अगर आप किसी भी डेटीज को देखें, देवताएँ देखें, तो they are human beings like us, हमारी तरह हम उनके स्वरूप हैं। लेकिन ह्यूमन बीइंग्स, मनुष्य प्लस डिवाइन वर्च्यूज, सभी डिवाइन वर्च्यूज से सुसज्जित हैं, वो हैं देवताएँ, डेटीज। जब मनुष्य माइनस डिवाइन वर्च्यूज होता है तो हम क्या बन जाते हैं? असुर बन जाते हैं। परमात्मा सदैव गुणों का सागर है। क्यों है? क्योंकि वो जन्म मरण में नहीं आता है। बड़ी सिंपल सी बात है, एक है बैटरी, उस बैटरी को आप टॉय में डाल दो, अब वो यूज होगी। यदि टॉय में डालो ही नहीं, अलग रखो, लेकिन ये ऐसी बैटरी है, ऐसी बैटरी है कि वो बैटरी स्पॉइल नहीं होती है। कई बैटरीज होती है ना, बाहर रखी रखी भी सड़ जाती है। तो ये पूरा का पूरा स्रोत है। तो भगवान क्योंकि जन्म मरण में नहीं आता तो उसकी एनर्जी नहीं निकलती। माना जो गुण है वो सदैव गुण का, गुणों का स्वरूप है, सागर है। तो डेटीज आर मनुष्य प्लस डिवाइन वर्च्यूज, मनुष्य माइनस डिवाइन वर्च्यूज आर असुर, जो कि आज मनुष्य की हालत हो गई है। इसीलिए भगवान हमें स्मृति दिलाते हैं कि तुम ये थे, तुम्हें फिर से ऐसा बनना है।
थैंक यू सिस्टर. एक प्रश्न है कि जैसे शास्त्रों में दिखाया जाता है कि ब्रह्मा जी के चार मुख होते हैं, तो उनका क्या रहस्य है?
वास्तव में चौमुखी ब्रह्मा, अब ये लॉजिकली इसका बहुत सिंपल सा अर्थ है कि भगवान आकर के हमको आदि मध्य अंत का ज्ञान देते हैं। हाँ? अब ऐसा तो कोई मनुष्य यदि हमारे सामने आ जाए तो व्यक्ति डर जाएगा, या कोई इतने हाथ वाला व्यक्ति हमारे सामने आ जाए तो ये डर जाएगा। वास्तव में हाथ इतने होना सहयोग का प्रतीक है, मुख इतने होना मतलब मैं कोई भी काम करती हूँ, I am keeping in mind, I am aware, मेरे स्मृति में आदि मध्य अंत का पूरा ज्ञान है।
हर तरफ मेरा फोकस है, तब मैं काम करती हूँ। आज के मनुष्य के साथ तकलीफ क्या हुई, याद है वो फर्स्ट सेशन में हमने क्या डिस्कस किया था कि आज का मनुष्य कहते हैं ना, सोच समझ करके काम करो। आज पहले काम करता है, फिर समझता है कि वो ये तो गलत हो गया, उसके बाद सोच चालू हो जाता है, और फिर वो सोच ऐसा चालू हो जाता है कि फिर स्ट्रेस्ड हो जाते हैं, ओहो अब क्या हो गया, अब तो बेचैनी हो गई, मतलब इतना रेस्टलेस हो जाएगा मनुष्य कि उसको चैन ही नहीं आएगा। तो इसलिए ये चौमुखी दिखाया है, वास्तव में तीन मुख दिखाए हैं, लेकिन इसका लॉजिक सिर्फ ये है कि हर तरफ सोच करके कर्तव्य करना, अवेयर्ड होकर के कार्य करना।
थैंक यू सिस्टर. हम सबकी ये बहुत सुंदर यात्रा चल रही है। हमने कितने गहरे गहरे रहस्य समझे। जीवन की सबसे बड़ी पहेली मैं कौन, हमने बहुत लॉजिकल समझा। जीवन की ये दूसरी पहेली कि परमात्मा कौन, आज हमने भी वो लॉजिकली समझा और बहुत सेटिस्फाइड हमारे एंजल्स दिख रहे हैं, बहुत सुंदर कमेंट्स भी आए हैं। तो ये यात्रा हम ऐसे ही कंटिन्यू रखेंगे। आप सबसे मैं आशा रखती हूँ कि आप डेली बिना मिस करें ये सारे सेशंस अटेंड करें और लॉजिकली हर बात को समझें। और आज थोड़ी टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से यूट्यूब पर ये हमारी मतलब ऑनलाइन हम लोग नहीं जुड़ पाए, तो कोई बात नहीं, आप सबको ये सेशन रिकॉर्ड हो रहा है, आप सबको रिकॉर्डिंग भेज दी जाएगी, तो कोई टेंशन की बात नहीं, किसी का कुछ भी मिस नहीं होगा। बस आप अवेयर रहें कि टाइम टू टाइम अपना होमवर्क करते रहें और कोई भी प्रश्न हो तो आप चैट बॉक्स पे लिखें, आज नहीं तो आने वाले सेशंस में सबको आंसर जरूर मिलेंगे। ओम शांति। हम सब आज फिर मिल रहे हैं 9:30 किस प्रोजेक्ट के साथ? टू हील द वर्ल्ड, है ना। ओनली 15 मिनट अपने भारत देश के लिए, अपने संसार के लिए, अपने परिवार के लिए, अपने लिए, सबको।
आप सभी को मैं एक गुड न्यूज़ भी ज़रूर शेयर करना चाहूँगी। शनिवार को शिवानी बहन भी हमारे साथ इस प्रोजेक्ट में जुड़ेंगी, तो प्रोबेबली सैटरडे और Sunday we will have Shivani बहन also coming with us on heal the world project. So अच्छा है जितने जुड़ेंगे, हमें इस संसार को फिर से सुखमय बनाना है। और आज ज़रूर होमवर्क करेंगे, और होमवर्क इतना सिंपल है कि इस इंटॉक्सिकेशन में रहेंगे कि परमात्मा मेरा पिता है। कितना सिंपल, जिस चीज को हमने कहाँ कहाँ ऋषि मुनि साधु सन्यासी कहाँ कहाँ उसको ढूंढने के लिए नहीं पहुंच गए, पहाड़ों पे, कंदराओं में, और हमें तो भगवान ने कितना सिंपलिस्टिकली अपना पूरा परिचय दे दिया। तो इसकी खुशी और नशे में रहना है। कल फिर मिलते हैं। ओम शांति, ओम शांति, ओम शांति।